नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से सेल्फ में टिटोरियल में आपका स्वागत हैं आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ आप लोग जैसे कि आप चानते हैं कि पीटी एक्जाम में अब्जेक्टिव टाइप कोश्चन पूछे जाते हैं यह पेपर होता है जेनल स्टाडिज का और इसमें टोटल 150 कोश्चन होते हैं अब्जेक्टिव कोश्चन तो आप लोग जैसे उपर देख भी रहे हैं PT exam 2018 और फिल से एक बार में बता दू BPAC 36V PT exam का ये कोश्चन पेपर है कोश्चन बुकलेट सिरीज है B टाइम होता है 2 घंटा और मैक्सिमम मार्क्स 150, 150 मार्क्स का होता है यहां जो भी important instruction दिया हुआ है आप पढ़ सकते हैं इसमें negative marking नहीं होता है इसके answer देने के लिए आपको OMR sheet दिया जाता है ओके आप लोगों ने देखा मैं आपको बता दू कि questions हिंदी, मेडियम और इंग्लिस मेडियम दोनों में आते हैं इसमें जो आपके रूची पर डिपेंड़ है आप किस मेडियम के हैं किस मेडियम में आप answer देना चाहेंगे तो मैं यहां हमने answer तो दिया है लेकिन हिंदी वाले में तो आप यहां देख सकते हैं जो भी इंग्लिस मेडियम के बच्चे हैं students तो वो देख सकते हैं आपर question number one two three four five six ओके यह इंग्लिस का है आप यहां देख लिजे हिंदी वाले पर देखें one का answer लिखा हुआ है इसमें जो भी टिक लगाया हुआ है वो सही है कि नहीं मुझे नहीं पता किसी विद्यार्थी का यह question paper है यहां जो real answer है वो यहां पर bracket में लिखा हुआ है जैसे one का answer है b two three का answer e four five का answer e है six दिया हुआ है आप लेख सकते हैं तेरा नंबर question का answer होगा b पंद्रा नंबर question 16 नंबर 17 का c answer होगा 18 का अठारा का b 19 का c 20 का b sorry 20 answer होगा d इंगलिस वाले में आप दो दो question एक साथ देख लीजिए कुश्चन नंबर एक इस का answer होगा b 22 का answer a है 20 का answer a 24 का d 25 का e 26 का a है answer होगा 27 का answer देखिए c अगर इंगलिस वाले बच्चे अगर बनाते हैं इंगलिस का तो answer आप इसमें देख सकते हैं 28 का answer b 29 का answer e 30 का भी 31 31 इस से का इससन नंबर इससन गए ब्रुमिन वता है यह लाल द्रब्रवें 33 का सी answer होगा 34 का a 35 का b 36 का अंसर D 37 का E 38 का C 49 का D 49 का A आप देख सकते हैं आंसर हमने हिंदी वाले कोशन के सामने लिखा हुआ है 41 का अंसर होगा B 42 का E 43 का C 44 का D 45 का E आंसर E होगा 45 46 का D 47 का B 48 का C 49 का D 50 का आंसर A Question No.1 क्याओन और चोण एक साथ आप देख सकते हैं Question No.52 and 55 53 and 56 51 का आंसर होगा D 52 का आंसर D 53 का B 54 का आंसर C 55 का D 56 का आंसर A Question No.57 और 60 देख लिजे 57 कांसर B होगा 58 59 का आंसर A है 60 का आंसर D 61 का D 62 का D 63 66 Question आप देख लिजे 63 का आंसर A 64 का आंसर D 65 का आंसर D 66 का आंसर D 67 का आंसर D 61 का आंसर D 66 का आंसर D 69 का आंसर C 70 का आंसर B होगा 71 का C 72 का आंसर D 73 का आंसर E 74 का आंसर B 74 का आंसर B 75 का आंसर D 76 का आंसर D 77 का आंसर D 78 का आंसर होगा A 79 का आंसर D अब देखिए 80 से यहां इंडियन हिस्ट्री स्टार्ट है उधर हिस्ट्री दिया हुआ था 20 कोश्चन था वो बिहार के दियां से था और यहां से पूरे भारत के दियां जिसमें प्राचीन मद्यकालीन और अधुनिक्स भीए हैं 82 देख लिए जी कोश्चन नमबर 82 का आंसर होगा A 83 का E 84 का आंसर होगा D 85 का आंसर E 86 का आंसर D 87 का B 88 का A 89 का आंसर B 90 का C 91 का C 92 का आंसर A है 93 का आंसर B 94 का आंसर A 95 का आंसर देख लिजे 95 का आंसर देख लिजे 98 का आंसर होगा B यह मोर्डार्न हिश्टी से सब रिलेटेड है 99 का A 100 का A 101 का आंसर होगा B 102 का D 103 का आंसर B 104 का D 105 का A 106 का D 107 का आंसर B यह कोश्चन एंगलिस में है तो आप कोश्चन देख लिजे आंसर हिंदी के सामने हमने लिखा है कोश्चन नमबर 108 का आंसर होगा B 109 का आंसर C 110 का आंसर 111 का आंसर C होगा 112 का आंसर 12 113 का आंसर 114 का आंसर B 115 का आंसर D 116 का आंसर D 117 का आंसर D 118 का आंसर D 119 का आंसर D 120 का आंसर D 121 का आंसर C 122 का आंसर C होगा 123 का आंसर B 124 का आंसर B 125 का आंसर C 126 का आंसर B 126 का आंसर A 128 का आंसर A 129 का आंसर D 129 का आंसर D 131 का आंसर E 131 का आंसर E 132 का आंसर E आप देख लिजै यहां पर जोगराफी से कॉश्चन है लगबाग 13 कोश्चन है 132 का आंसर A 33 का आंसर E 34th answer B 35th answer B 136th answer D 137th answer C 138th answer A 139th answer B 140th answer B 141th answer B 142th answer C 143th answer A 144th answer B यह सारे क्वेश्चन जो है इधर के जो ग्राफी से आ रहे हैं देख लीजिए 145 का यह सब क्वेश्चन है 4548 145 कांसर A होगा 146 कांसर B 147 कांसर D 148 कांसर C 149 कांसर C 150 कांसर B 155 कांसर B एक बार मैं आप बता दूए आप तो इधर इंस्ट्रक्शन पढ़ लिए यह दो पेज रफकार्ज के लिए देता है आप यहां इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं कि देख लिजे एक हे यह करके पोड़ेजेग इसमें टोटल 150 कोश्चन है इन में से 20 कोश्चन भीहार के हिस्ट्रीच आता है 20 कोश्चन इंडियन हिस्ट्रीच में लगवग एंसियंट मेडियवल और मॉडर्ण हिस्ट्रीच होता है इसके अलावे 10 mathematics है, quantitative mathematics जो होते हैं, उससे related हैं, उसके बाद से 20 question science से है, लगभग 15 या 13 question geography से, politics से और economics से हैं, इस तरह से पूरा question का ratio है कि किस की subject से हर एक बाद तुम्हें करना भूल गई, 40 question current affairs होता है, चलिए, आप हमें जरूर बता है कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अगर आपने मे किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत सारे वीडियो, आपके subject से बिसे सुरूप से history, जो जिसे related वीडियो अप्लोड के जाएंगे, और वह सारे वीडियो अप्लोड किये गए है, आप देखते रहे हैं मेरे चैनल को, थैंक यू,